Hello everyone, my name is Anish Singh Thakur. Welcome to a market analysis video, जहां हर हफ्ते हम लोग बैठ करके कुछ अच्छे अच्छे stocks, definitely Nifty, BankNifty और कुछ इंट्राडे स्टॉक्स और कुछ दो तीन स्विंग स्टॉक्स निकालते हैं, साथ में एनालाइज करते हैं, सीखते हैं कि कैसे एनालाइज किए, जस्ट नॉट सम कॉल्स कैसा कर सकते हैं, क्यों कर सकते हैं, पीछे रीजंस क्या थे, सारी चीजें सीखते हैं ताकि एक लॉन्ग टर्म में हम हर कोई, जितने भी लोग इस चैनल के सब्सक्राइबर्स हैं, बढ़ते जा रहे हैं, सीखते जाएं और सबका अप्रोच सेम हो, सब एक तरीके से सोचे, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं और ये analysis not just for Monday morning, this could work on Tuesday as well if Monday go sideways. तो अपन को इसको एक लर्निंग पॉइंट ऑफ व्यू से देखना है, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। And I am in Bangalore right now और बैंगलोर आने के बाद ये मेरा आखिरी, मेरे सेमिनार्स बहुत thirteen days six metro cities cover कर दी मैंने अभी तक, और पक्का कुछ ना कुछ कैसे हुए इवेंट उनके भी वीडियोस डालूंगा, इवेंट में से कुछ खास काम का निकलता जो मैं शेयर करना चाहता हूँ, कुछ काम का भी डालूंगा साइकोलॉजी के हिसाब से, कुछ टेक्निकल, पक्का कुछ ना कुछ शेयर जरूर करूंगा, इवेंट्स के से भी करूंगा, ठीक है। तो चलो अभी तो अभी की बात करते हैं। सबसे पहले Nifty BankNifty में इंटरेस्ट होता है लोगों को, तो सबसे पहले उस पर चले जाते हैं, Nifty पे देख लेते हैं सबसे पहले Nifty में क्या हो रहा है। Nifty में हम देखेंगे तो Nifty में हम लोग बहुत ज्यादा एक इंपॉर्टेंट लेवल पे आ चुके हैं। देखेंगे अगर इंपॉर्टेंट लेवल क्यों है तो there was this breakaway gap a lot of days back, twenty सितंबर से स्टार्ट हुआ था, और वो ये जो लेवल है बहुत क्रूशियल है कि मार्केट अगर आया भी इसके नीचे तो सस्टेन नहीं कर पाता, सीधे गैप अप हो जाता है और आज तक एक बार भी टूटा नहीं है। तो हम लोग एक बहुत इंपॉर्टेंट डबल बॉटम सपोर्ट बना चुके हैं, एक बहुत इंपॉर्टेंट डबल बॉटम सपोर्ट बना चुके हैं। अब इसके नीचे अगर कोई लेवल है तो डेफिनेटली वो ये है, और इसके ऊपर कोई लेवल है तो then the level is this one, this one, ठीक है। तो अगर हम देखेंगे तो right now we are at eleven thousand seven zero eight and the market has straight away fell down. अच्छा खासा मार्केट में, अच्छा खासा भी क्या, एकदम क्लियरली मार्केट एक डाउनवर्ड मूव देके एक बेयर फ्लैग बना के, ये डायरेक्टली फॉल सेल गिरता मैं शॉर्ट नहीं करता, बट ये बेयर फ्लैग बना के इसने अपना लो तोड़ा, मैं शॉर्ट करता, बट मैं सेमिनार्स में बिजी था, मैं ये वाले ट्रेड्स नहीं ले पाया। अब मैं इसके बाद वाले ट्रेड्स लूंगा क्योंकि कल के बाद तो मैं फ्री हो जाऊंगा, मतलब संडे से मैं फ्री हो जाऊंगा। तो देखो this is the, this is a important level. Daily time frame पे देखेंगे तो ये आपको समझ में आएगा कि ये लेवल्स बहुत सिंपल हैं। तो चलो मैं बता देता हूं आपको, द 17,619 या 17,610 is a very crucial support for Nifty. If it is breaking the level, it could be a sell trade, but मैं नहीं करूंगा। बताया मैं क्यों मैं नहीं करूंगा, क्योंकि, क्योंकि मार्केट स्ट्रेट अवे जब ऐसे फॉल करता है ना, एक बियर फ्लैग बना के करता तो अच्छी बात है, but market straight away fall करता है तो मैं उस पर ट्रस्ट नहीं कर पाता। तो I won't be shorting this market as तुरंत। अगर एक डबल टॉप बना के आके गिरता है तो मैं कर पाऊंगा, अगर मार्केट कंसोलिडेट करता है तो मैं कर पाऊंगा, लेकिन अगर डायरेक्टली गिरता है तो मैं एक्सपेक्ट करूंगा कि एक इन्वर्टेड हेड एंड शोल्डर का हेड बना दे एंड देन अगेन सपोर्ट लेके ये ऊपर जाए। तो this is going to be my philosophy, else I am not trading. अगर ये कंसोलिडेट होता है, मार्केट तोड़ता है, शॉर्ट करेंगे। अगर ये ऊपर जाके डबल टॉप बनाता है, मैं यहीं से, और हायर विक रिजेक्शन दिखता है, मैं यहीं से शॉर्ट कर लूंगा, ये टारगेट बनाऊंगा पहला, ये दूसरा, लेकिन डायरेक्टली गिरता है तो मैं शॉर्ट नहीं करूंगा। तो I gave you my shorting plan और बाइंग प्लान मैंने बता दिया। अगर ये ऐसा डिप करके उठता है ना और एक इस तरीके से मूवमेंट बनाता है तो मैं इन लेवल्स के आसपास एंट्री करूंगा बाय करने के लिए, जिसको टारगेट बनाऊंगा पहला, फिर दूसरा टारगेट यहां से बनाऊंगा। I hope you got my point. जितने भी लोग मेरे को बहुत दिन से फॉलो कर रहे हैं, मेरी, मेरे विजुअलाइजेशन को, इमेजिनेशन को समझा होगा, और बिल्कुल आपकी अलग हो सकती है और आपकी सही हो सकती है, मेरी भी सही हो सकती है, वी कैन नॉट जज, सबको अलग होते हैं। तो ये प्लान है जो कि क्रिस्टल क्लियर नहीं है Nifty के लिए। बट BankNifty का देखते हैं कि BankNifty में क्या हुआ। BankNifty में भी अगर हम देखेंगे तो BankNifty ने एक लोअर विक रिजेक्शन बनाया है। 15 मिनट टाइम फ्रेम पे देखेंगे तो नहीं देखेंगे, 30 मिनट टाइम फ्रेम पे देखेंगे तो मेरे एक बहुत इंपॉर्टेंट फेवरेट मूविंग एवरेज 400 मूविंग एवरेज उन 30 मिनट टाइम फ्रेम पे आके वो बैठा है। तो Nifty में तो उतने कॉम्प्लिकेशन है, इसमें उतने नहीं है मेरे पास। अगर इसमें बुलिश मोमेंटम मेरे को दिखता है ना, मैं सीधे घुसना पसंद करूंगा। क्यों? क्योंकि अगर हम BankNifty देखेंगे तो उन्नीस फाइव जो शॉर्ट टर्म व्यू है ना, वो क्या है, यहाँ पे शॉर्ट बिल्डअप है। यहाँ पे शॉर्ट बिल्डअप बना था और शॉर्ट बिल्डअप मतलब था न्यू शॉर्ट्स क्रिएट होते हैं। तो अगर वही बात है, ये अब लोग बोलेंगे शॉर्ट बिल्डअप है तो शॉर्ट करो। शॉर्ट बिल्डअप जो है वो फ्यूचर नहीं है, वो पास्ट है। पास्ट में यहाँ पे काफी सारे शॉर्ट्स बन, ये पूरा शॉर्ट बिल्डअप है। अगर कल ये बुलिश मोमेंटम दे करके 39,685 को क्रॉस कर देता है, इसीलिए इतना आसान नहीं होता सारी चीजें समझना कि अगर कई लोगों को लगता है शॉर्ट बिल्डअप लिखा है तो क्या शॉर्ट कर दें, वो पास्ट बता रहा है। और अगर इसको शॉर्ट बिल्डअप मानेंगे तो कुछ पोजीशंस हटी भी हैं एक दिन के चेंज में। तो अगर आप देखोगे यहाँ पे, तो अगर ये इसको तोड़ता है ना तो सारे शॉर्ट, शॉर्ट कवरिंग आएगी, शॉर्ट बिल्डअप के बाद आती है शॉर्ट कवरिंग, और एक बूम अपन को एक ब्रेकआउट मिलेगा अपसाइड में। तो will go long on BankNifty when 39,678 levels are broken down. I will not care too much about this 100 moving average, I will remove it. And पहला टारगेट मैं यहां से इनिशिएट करूंगा मेरा, और वो बनाऊंगा ये 500 पॉइंट का। 500 पॉइंट मैं ले लूं तो मैं अपने आप को लकी कंसिडर करूंगा। I would like to take 350, 400 points, 300 points, that is going to be good enough reward for me. ठीक है, मैं इसी लेवल को 3968 के लेवल के थोड़ा नीचे 50 पॉइंट्स नीचे स्टॉप लॉस डालकर, 100 पॉइंट्स नीचे स्टॉप लॉस डाल के, 100 पॉइंट्स नीचे स्टॉप लॉस डाल के 300 का टारगेट ट्राई करने की कोशिश करूंगा BankNifty में। और अगर BankNifty कल ये लेवल तोड़ देता है 38,750 का, तो फिर एक, तो फिर एक शॉर्ट ट्रेड लिया जाएगा, क्योंकि यहाँ पे जो अगला सपोर्ट लेवल है वो यहाँ कहीं पे है। देखो तो I am going to short, मैं इस विक से नहीं डरूंगा क्योंकि छोटा टारगेट है, बड़ा टारगेट है नहीं। इस मूविंग एवरेज के नीचे 38,777 के नीचे 450 पॉइंट्स। तो चलो मैंने आपको बता दिया कहाँ कहाँ हम लोग कैसे ट्रेड कर सकते हैं। BankNifty का प्लान ज्यादा आसान है तो देख लो, BankNifty कर लेना ट्रेड अगर आपको लगता है तो, ठीक है। तो अब इसे बंद करते हैं, ठीक है। नाउ अब मैं आपको BankNifty Nifty हो गया, अब मैं आपको लॉन्ग टर्म स्विंग ट्रेड्स बता रहा हूँ, ठीक है। इंट्राडे आखिरी में बताऊंगा। लॉन्ग टर्म स्विंग ट्रेड्स मतलब कि देखो ऐसे स्विंग ट्रेड बता रहा हूँ जो अभी थोड़े समय बाद काम करेंगे। कैसा, ये लुपिन है, लुपिन में अगर आप देखेंगे ना तो ये 918 के नीचे क्लोजिंग नहीं मिलती थी, है ना, नहीं मिलती थी, नहीं मिलती थी, नहीं मिलती थी, मिल गई थी, लेकिन अभी ये ब्रेक करके 922 पे आ गया है। मतलब एक बेयर ट्रैप था डेली टाइम फ्रेम पे जो ये आ चुका है तोड़ के। अगर मैं डेली टाइम फ्रेम पे देखूंगा तो जैसे पुश डाउन किया, ब्रेकआउट करके रिटेस्ट कर चुका है, ब्रेकआउट करके रिटेस्ट कर चुका है डेली टाइम फ्रेम पे। तो अगर इसका डेटा भी अगर अपन स्टडी करने की कोशिश करेंगे तो it was क्या हुआ है, शॉर्ट कवरिंग, भागे लोग। तो ये जितने भी लोगों ने शॉर्ट करके यहाँ लाए थे इसका, भाग गए सारे। अब अगर न्यू बिल्डअप होता है, इसलिए बोल रहा हूँ लॉन्ग टर्म स्विंग ट्रेड है, क्योंकि ये बहुत ज्यादा आपको कहाँ किस टाइप की जगह पे मिल रहा है देख रहे हो, वो टारगेट बनेगा आपका, वो आपका पहला टारगेट बनेगा। और आपको एंटर कब करना है, आपको किसी भी बुलिश कैंडल पे, any bullish candle you see, you going to enter and make this 200 moving moving average your target for a swing trade buy की तरफ, ठीक है। तो आपको समझ में आ गया। इसमें एक भी दिन अगर मंडे या ट्यूसडे को एक स्ट्रॉन्ग ग्रीन कैंडल दिखती है, मैं लेवल्स क्या बोलूं, समझ लो 938 के ऊपर क्लोजिंग देती है ना, 938, 940 के ऊपर क्लोजिंग देती है, बहुत अच्छा स्विंग ट्रेड बनेगा आपके लिए, जो को, जो कि 200 मूविंग एवरेज तक अपना टारगेट ले सकते हो। इसमें एक बेयर ट्रैप बनाए जो रेयरली बनता है, ये, ये आराम से करना, ये मंडे ट्यूसडे जरूरी नहीं, तुरंत तुरंत नहीं करना। एनएमडीसी एक बहुत शानदार ट्रेड है जो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल पे है, अर्निंग्स उसकी अप्रोच कर रही है और बहुत स्ट्रॉन्ग एनगल्फिंग कैंडल बनाया है। अगर डेटा वाइज देखना आपको एनएमडीसी में क्या हुआ तो यूल सी इसमें भी भागे हैं छोड़ के, थर्टी, एक दिन में ही 20% और 5 दिन में लोग भागे हैं, 6% का मूवमेंट है, भागे हैं लोग, 143 इसका प्राइस और एक ग्रीन कैंडल बना हुआ है और भागे लोग, सारे शॉर्ट भाग चुके हैं। अगर अब न्यू बिल्डअप होता है तो that would be long buildup. तो अगर न्यू बिल्डअप होता है ना, शॉर्ट कवरिंग के बाद न्यू लॉन्ग बिल्डअप होता है, तो this is going to be a good swing trade जिसको आप सीधे इस दिन तक होल्ड कर सकते हो, कोई रुपी टारगेट नहीं दे सकता मैं। Hold it till this sixteen, sixteen के फर्स्ट हाफ को नौ बज के नाइन फिफ्टीन या नाइन, नाइन थर्टी पे सेल कर सकते हैं गैप अप खुलने पे। गुड को भी गुड स्विंग ट्रेड इन एनएमडीसी, ये भी लॉन्ग टर्म स्विंग ट्रेड हुआ, ठीक है। डबल बॉटम है, प्राइस एक्शन है, अच्छा खासा डेटा, डेटा एनालिसिस उसमें हो रखा है, ठीक है। कोटक बैंक की बात करते हैं, कोटक बैंक में क्या हो रहा है। कोटक बैंक में एक बड़े टाइम फ्रेम में देखेंगे तो अच्छा ब्रेकआउट दिया था, रीटेस्ट किया था, वापस आया था। तो वापस से ना ये ब्रेकआउट देके सिंपल लाइक BankNifty मेरे फेवरेट मूविंग एवरेज पे आके बैठा है इस वाले टाइम फ्रेम के 400। अगर ये यहाँ से सपोर्ट लेता है और BankNifty भी सपोर्ट लेता है, देखो ये तभी ट्रेड करना कोटक बैंक जब BankNifty सपोर्ट, BankNifty भी ऊपर जा रहा है ना, कोटक बैंक एग्जैक्ट रेप्लिका बन के काम कर रहा है, अच्छा ट्रेड मिलेगा कोटक बैंक में, ये चलेगा 1 से 2 दिन तक। तो this could be a good trade for Kotak bank, intraday भी और स्विंग भी। अब आते हैं एस्कॉर्ट्स। एस्कॉर्ट्स में क्या है, बहुत सॉलिड लेवल की ना 6% की एक बुलिश कैंडल बनी है, जिसके अंदर ना लोअर भाई अपर टेल भी है बट बॉडी का साइज बड़ा है अपर टेल से, और नीचे बहुत बड़ा लोअर एक बुलिश कैंडल बनी है। ये बुलिश कैंडल क्या बता रही है, बुलिश कैंडल बता रही है कि there was an extreme resistance in this point. ठीक है, मार्केट इसके ऊपर कभी क्लोजिंग देता नहीं था, दे दिया है, दे दिया है। अब देने के बाद अगर आपको एस्कॉर्ट्स में भी ये चेक करना है तो this is a 5 days के अंदर इसमें भी 7% प्राइस बढ़ा है, 8% ओआई बढ़ा है। This is a long buildup, अच्छा बिल्ड हुआ इसके अंदर। अगर ये कंटिन्यू करता ऑल टाइम हाई तो ये ऑल टाइम हाई तोड़ेगा कल, तो ये ऑल टाइम हाई तोड़ने लगेगा, हम इसका, इसको राइड कर सकते हैं। अब सबको मालूम ऑल टाइम हाई जब जाते तो आप टारगेट्स नहीं बना सकते, तो then you have to make a judgement कि कहाँ पे स्टॉप लॉस डालो और उसका वन इज टू टू ले लो। तो इस मोमेंटम trading जिसको पसंद है ऑल टाइम हाई की, Escorts going to be a very good one for them. JK cement बहुत अच्छा स्टॉक, बहुत अच्छा, मतलब आपको बता रहा हूं मैं, देखो इसमें भी ना ये एक डिप करके ब्रेकआउट दिया है। The candle size you can see, daily candle कितनी बड़ी है, डेली कैंडल बहुत बड़ी है, और ये जो लेवल्स थे ना, ये जो नहीं ब्रेक कर पाता था, दे दिया उसके ऊपर क्लोजिंग। अब अगर आपको डेटा चेक करना है जेके सीमेंट में कैसा बना है, तो आप देखेंगे कि भागे हैं शॉर्ट टाइम पीरियड में लोग, और एग्जैक्टली जिस दिन बड़ा कैंडल बना है उस दिन नया बिल्ड हुआ है। तो ये एक पॉजिटिव सिग्नल है, जेके सीमेंट अच्छा इंट्राडे प्लस 2-3 दिन का ट्रेड बन सकता है। तो JK cement in front of you. Okay, last SBI pure intraday trading, pure intraday trade क्या है इसमें, इसमें एक सिंपल आपको मैं बता रहा हूँ, 15 मिनट्स से 30 मिनट्स पे ला रहा हूँ आपको, 30 मिनट्स पे लाने के बाद दिखाता हूँ कि इसमें एक अच्छा डबल बॉटम सपोर्ट बना है, हॉरिजॉन्टल सपोर्ट भी है, एक रेजिस्टेंस भी है, और ये बन चुका है, इस तरीके से हो चुका है। अब आखिरी में अगर आपको यहां लाऊंगा तो 25% मतलब समझ रहे हो, 100% 70, 25%, 25% ऑफ, अगर 1 लाख था तो 1,25,000 positions are open now in SBI। और देखो मूवमेंट बहुत बड़ा मूवमेंट मिलेगा, बहुत साइड बड़ा मूवमेंट मिल सकता है, तो इसलिए मैंने प्योर इंट्राडे बना रखा आपके लिए। SBI if you want to trade 510 के ऊपर बिल्कुल बाय करना, और सीधे 525 का टारगेट बनाना 2 दिन के अंदर इंट्राडे में एक परसेंट ले लेना, 2% ले लेना, या प-, 525 ही ऑल टाइम हाई के आसपास, आप ऑल टाइम हाई के आसपास आ जाएगा। और अगर पावर के साथ लो तोड़ता है ना, हम शॉर्ट जा सकते हैं for 1%, 2%। This is going to be the first support level, this is going to be the second support level in front of you. तो SBI going to be a very good trade. Lastly Tata L E L X, E L X S I, इसमें क्या है, इसमें आपको फ्यूचर्स डेटा नहीं मिलेगा, आ, इसमें क्या है देखो, बहुत सिंपल तरीके से ना, मेरे मेरा एक ये जोन है, मेरे को पसंद है ये सेटअप। इस सेटअप में जब भी कंसोलिडेशन आता है ना, ये भी इसको ब्रीथ दबा रहा है, ये भी इसको लेके आ रहा है, दोनों के बीच में चल रहा है। और ये दो मैंने जो जो जोन बनाया, ये पूरी श्रिंक कर रहा है, अब ये कंसोलिडेट कर रहा है। कंसोलिडेशन किसके बाद आता है? ट्रेंड के बाद आता है, और कंसोलिडेशन के बाद ट्रेंड आता है। तो ट्रेंडिंग मूव चाहिए। अगर टाटा इलेक्ट्रिक आ रही है तो प्योर इंट्राडे ट्रेड कर सकते हो, इंट्राडे कर देना, लॉन्ग चले जाना, आपका अच्छा टारगेट मिलेगा। स्विंग में भी लॉन्ग जा सकते हो अगर ऊपर की तरफ ब्रेकआउट देता है तो दो तीन दिन के लिए, क्योंकि अगर स्विंग में कैश में उठाते हो इसको, लॉन्ग जाते हो ना स्विंग में, तो फिर ये आपको आराम से दे सकता है ऑल टाइम हाई के आसपास का टारगेट, और इंट्राडे में भी दे सकता है। So watch out for Tata Elxsi. तो I hope you like this. तो चलो, मेरे को लगता है कि बता तो दिया, जो लोग पहली बार देख रहे होंगे शायद आपको दो बार देखना पड़ेगा, थोड़ा तेज हो गया, बट इस बार मैंने आराम से डेढ़ दो घंटा बैठ करके एनालिसिस किया आप लोगों के लिए। एनालिसिस करके मैंने ये वीडियो डाला अच्छे से, पूरा मैंने खुद से इन डेप्थ एनालिसिस किया इस बार कि क्या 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 होना चाहिए। तो I hope this works for you, आपको पैसे भी कमाने का मौका मिले, आपको लर्न करने का भी मौका मिले, और आप सबके साथ बढ़िया हो, क्योंकि वैसे भी बहुत स्ट्रेस होता है ट्रेडर्स की लाइफ में, क्योंकि अपने साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम के कारण, पुराने लॉसेस के कारण, जो कि डेफिनेटली लैक ऑफ नॉलेज और दूसरों के डिस्टर्ब करने के कारण होते हैं कि आप ये ट्रेड करो वो ट्रेड करो, और टेलीग्राम चैनल्स और जो फोन्स वगैरह आते हैं उसके कारण होते हैं। <clears throat> तो all the best, and if you are watching, if you are a subscriber, then you know कि ये हर हफ्ते ऐसा एनालिसिस आता है जो आपको एजुकेट भी करता है, पैसे भी कमा के देता है, डेफिनेटली सी बात है। तो guys let me know through the comments how do you feel about the analysis. होने के बाद आके कमेंट करना यार कहाँ पे क्या फील हुआ, क्या लगा, पूछना तो पूछ लेना, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और अगर trading करते हो, अकाउंट खुलवाते हो Zerodha में या UPSTOX में मेरे थ्रू, लिंक पड़ी हुई आपके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। ईमेल कर देना anish@boomingbulls.com पे, अपना ईमेल, अपना Zerodha और UPSTOX का ID number, so that I have your records, ठीक है। Soon we will be launching a lot of things like our applications and a lot of things, कुछ सर्विसेज और भी मिलेंगी, आपको बेनिफिट मिलेगा जो अकाउंट्स खुलवाएंगे हमारे थ्रू, ठीक है। और आप अकाउंट्स खुलाते हो तो वी गेट आपके ट्वेंटी रुपीज बाय सेल में चालीस रुपए में हमको फिर उसमें से फोर्टी फोर्टी परसेंट मिल जाता है, ठीक है। That is our positive thing. वो आपकी मर्जी तो करो, नहीं करो तो नहीं करो, तो भी एनालिसिस आता रहेगा, ठीक है। एंड हैप्पी दिवाली एवरीवन, क्योंकि अब अगला वीकेंड आ जाएगा, दिवाली के बाद ही आएगा। तो मुहूर्त trading में क्या, मुहूर्त trading जो होती है वो तो सिर्फ इन्वेस्टिंग के लिए होती है, शायद लाइव आ जाऊं कुछ बाय करने के लिए, सेल करने के लिए, देखते हैं चलो। बट मुहूर्त trading में ट्रेड करने का मत <laughs> सोचना, कॉल पुट मत करना, trading मत करने की कोशिश करना, आपका लॉस हो जाएगा। एक घंटे के लिए मार्केट खुलेगा, मुहूर्त trading सिर्फ ऐसा गुड लक के लिए अपन खरीदते हैं, भले ऑल टाइम हाई स्टॉक खरीद लेते हैं, गुड लक के लिए खरीद लेते हैं, ठीक है, ऐसा हम करते हैं। तो all the best guys for your for your trading tomorrow, ठीक है, ऑल द वेरी बेस्ट। इसके देखो अर्निंग्स आ चुकी है, कंसोलिडेट कर रहा, अच्छा ब्रेकआउट देगा। बाकी आपकी जो मर्जी, देखो सारे ट्रेड मत करना, एक एक धीरे धीरे करके लिमिटेड स्टॉक्स पे ट्रेड करना, ठीक है। चलो bye, thank you so much and see you soon in the next video.